नमस्कार जी।
सत साहिब जी।
क्या नाम है बहन जी आपका?
Gita Bhardwaj है जी।
बहन जी आप कहाँ से हैं?
Delhi बरवाला से हूँ जी मैं।
बहन जी Sant Rampal Ji Maharaj से नाम दीक्षा आपने कब ली?
जी मैंने Sant Rampal Ji Maharaj से दीक्षा 2011 में ली जी।
Sant Rampal Ji Maharaj से नाम दीक्षा लेने से पहले क्या आप कोई भक्ति साधना भी करती थी?
हाँ जी, हमें जो मेरे ससुराल में जो भी भक्ति करते थे हम पहले वो ही सारी करती थी मैं, व्रत भी करती थी और हरिद्वार भी जाते थे, चंडी देवी पर मनसा देवी सब क्या भी जाते थे, सारे व्रत करती थी जी मैं। और जी हमारे घर में एक नाग देवता की कढ़ाई होती थी जी, जैसे हम दीवार पर एक नाग का सांप का एक चित्र बना के ना फिर सारे परिवार के खाना बना के और हम उसके सामने रखते थे, फिर हम उसकी पूजा करके फिर हम बाद में उस प्रसाद को ग्रहण करते थे। दो जी हम करते करते भी मेरे घर में सांप घुस जाया करते जी। जैसे एक दिन तो जी मैं दरवाजे बैठी, इतना दो लाठी कितना लंबा सांप मेरे मेरे पास में बैठा जी। कभी सांप मेरे घर में कांचड़ी छोड़ जाते, कभी सांप के बच्चे पाते जी। ये पूजा करते करते भी, नाग देवता की कढ़ाई करते करते भी मेरे घर में सांप बहुत ज़्यादा घुसा करते। मेरा आदमी शराब पीते थे जी, मेरे छोटे छोटे दो बच्चे, दो लड़के मेरे जी, शराब पी कर रात को रो झगड़ा करते, बाहर निकाल देते सर्दी में। मैं दोनों बच्चों को एक शॉल में लपेट के गली में बैठा देता मेरे को। हम बहुत दुखी रहा करते जी। मैं बीमार भी बहुत ज़्यादा रहती थी, सर्वाइकल था, माइग्रेन भी हो गया मेरे को, बवासीर भी हो गई और जी मैंने अपनी बच्चादानी भी निकलवाई। बहुत ज़्यादा परेशान रहती थी जी। मेरे आंत में इन्फेक्शन बता दिया डॉक्टरों ने, मेरा सीटी स्कैन कराया, उन्होंने बताया कि आंत में वो कैंसर भी हो सकता है। जीटीबी हॉस्पिटल पंत में मेरी जांच हुई तो वहाँ पे वहाँ पे भी रिपोर्ट ठीक से नहीं समझ में आई डॉक्टरों का। डॉक्टर बोले कि दोबारा से सीटी स्कैन कराना पड़ेगा।
बहन जी आपने बताया कि आप जो भक्ति साधनाएं करती थी उनसे आपको कोई लाभ नहीं मिला। आपके पति बहुत ज़्यादा शराब पीते थे, आप इतनी परेशान रहती थी कि आप अपने बच्चों को लेकर बाहर गली में बैठ जाती थी। आपको माइग्रेन की समस्या हो गई, आपकी आंत में पानी भर गया। तो फिर Sant Rampal Ji Maharaj की जानकारी आपको कहाँ से मिली?
तो जी मैं मैं जी बहुत दुखी रहा करती। तो मेरे पड़ोस में एक कमलेश भगत नहीं है जी, तो उसने मेरे को बोला तू सारे का इतनी दवाई खा ली, इतने धक्के खा लिए, तो एक मेरी मेरे पास पुस्तक है ज्ञान गंगा, तो वो पढ़। तो मैंने ज्ञान गंगा पुस्तक पढ़ी जी। मैंने मैं उस उस किताब को पढ़ती थी और मैं रोती थी कि यो ज्ञान यो कहाँ था, यो ज्ञान। दुख इतनी दुखी थी कि मैं नू कहा करती भगवान तो मैं इतनी पूजा करूँ भगवान थारी कि मेरी मेरी किस्मत आपने कौन सी स्याही कौन सी कलम ते लिखी है जो मैं इतनी पूजा करते हुए मैं इतनी दुखी हूँ, मेरा दुख क्यों नहीं काटते, तुम किसे भगवान हो। तो फिर जी मैंने वो ज्ञान गंगा पुस्तक पढ़ी तो मैंने ऐसा ज्ञान कहीं नहीं पढ़ा, कहीं नहीं सुना। जब उसके बाद मैं नाम दीक्षा 2011 में मैं Sant Rampal Ji Maharaj से दीक्षा लेने गई। मैं उस दिन रात को बहुत आराम, बहुत शांति से सो नींद आई। मैंने आश्रम में ही मेरे को बहुत शांति महसूस हुई।
उसके बाद मेरे दोनों बेटे भी जुड़ गए sant rampal ji maharaj से, उन्होंने भी नाम दीक्षा ले ली।
बहन जी, sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद क्या आपको कोई लाभ भी प्राप्त हुए?
हाँ जी, मेरे जो आंत में इन्फेक्शन था तो मैंने पंथ में टेस्ट करवाया, उन्होंने दोबारा मेरा सीटी स्कैन किया तो डॉक्टर ने बोले कि आप आंत में इन्फेक्शन था, कैंसर तक जो डॉक्टर बताए थे कि कैंसर का शक था कि कैंसर मिल सकता है। मैंने sant rampal ji maharaj से अरदास लगाई कि परमात्मा मेरे ऐसे ऐसे है, तो sant rampal ji maharaj ने कहा कि बेटी भगवान पे विश्वास रखो और जो गुरु मंत्र नाम मंत्र दिए हैं दीक्षा, तो जो भक्ति दी है वो भक्ति करते रहो। कि भक्ति करती रही तो मेरे जब, जब डॉक्टरों ने दोबारा से सीटी स्कैन किया तो मेरी रिपोर्ट नॉर्मल आई और आज तक मैंने कोई दवाई नहीं खाई, मैं बिल्कुल ठीक हो गई ना। मेरी मैं जी बीस साल से मैं दवाई खा रही थी, अब मैं कोई दवाई नहीं खाती। तो जी मेरे को माइग्रेन की बीमारी थी, मैं अंबेडकर हॉस्पिटल में भी दिखाने की दवाई दी, वहाँ से बहुत ज़्यादा दवाई खाई। सब वो जो बोलते जी फिजियोथेरेपी, वो भी बहुत इलाज करवाया जी। सेक्टर सात गुरुद्वारे के पास में वहाँ भी बहुत इलाज करवा, सिकाई करवाने जाती थी जी। और मेरी नसें भी ब्लॉक रहती थी सारी। Sant rampal ji maharaj से दीक्षा जब से मैंने ली है, मैं जब से उनका नाम जाप किया है, भक्ति करने लगी हूँ, जब से मेरे सारे रोग सारे दुख कष्ट मेरे ख़त्म हो। जो बीमारियाँ जी मेरे बीस साल थे, बीस बीस साल तक थी जी। जो मेरा छोटा लड़का होया ना जी, आज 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 वो मेरा लड़का तेईस साल का हो गया जी। जब से मेरा छोटा लड़का होना जी, मैं जब से बीमार चल रही थी। अब जब sant rampal ji maharaj से मैंने दीक्षा ली, उसके बाद जी मेरी सारी बीमारी माइग्रेन, सर्वाइकल, आंत का इन्फेक्शन और जी नस नसें ब्लॉक रहती थी जी, मेरी सारी बीमारी अब दूर होगी। Sant rampal ji maharaj से दीक्षा लेने के बाद अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मेरे मन को शांति है जी। और जी मेरे घर में घर बिल्कुल झील में गया हुआ था जी, इतना झील में था जी मेरा घर। आज sant rampal ji maharaj की दया से मेरा घर से बन गया, सारे घर में टैल पत्थर बन गए जी। ना मेरे घर में जी इतना ही तो पानी ऊपर छत पर तो पड़ा करता, इतना ही नीचे तो बारिश में भरा करता जी। Sant rampal ji maharaj की दया से मेरा घर अब बहुत अच्छा बन रहा है। भाई मेरा छोटा लड़का है तो उसको जी डेंगू हो गया था जी, तो तो डॉक्टरों से उस, उस उसका टेस्ट कराया तो उसके तिरतालीस प्लेट रह गई थी कि डॉक्टर ने कहा था कि इसका तो सारा खून बदलवाना पड़ेगा, दोबारा से खून चेंज करना पड़ेगा। तो जी मैं तो गुरु जी नाम दीक्षा ले रखी थी, मैं गुरु जी से अरदास करती, मैंने प्रार्थ sant rampal ji maharaj से मैंने प्रार्थना करवाई कि गुरु जी अगर तू सच्चा भगवान है ना तो मेरे बेटे को जिंदा कर दे, मेरे बेटे ने बचा ले तू। तो जी दो ही दिन के बाद sant rampal ji maharaj ने मेरे को बताया कि बेटी भक्ति करती रह, भगवान पर विश्वास रख, मंत्र जपते रहो, मंत्र मत छोड़ना। हम मैं मैं मेरा बेटा मंत्र करते रहे, बीमार था जैसे, फिर भी मेरा बेटा मंत्र करता रहा। तो जी sant rampal ji maharaj ने इतनी दया करी जी, मेरे बेटे की दो दिन में दो लाख प्लेट बढ़ा दी।
इस भगवान का Sant Rampal Ji Maharaj का मैं बहुत आभारी हूँ। अब sant rampal ji maharaj की दया से हम माँ बेटा बहुत खुश हैं। पहले ऐसा था जी, मेरा आदमी शराबी था जी, तो मैं हमारे घर में घर में आटा तक नहीं होया करता। और आज Sant Rampal Ji Maharaj की दया से मेरे घर में आगे से आगे राशन भरा रहे है। आज मेरे घर में ना तो बीमारी टोटा भी सारा दूर हो गया, सारी बीमारी दूर चली गई। आज हम बहुत खुश हैं जी।
बहन जी, Sant Rampal Ji Maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको बहुत सारे लाभ प्राप्त हुए। आपकी Sant Rampal Ji Maharaj ने सर्वाइकल माइग्रेन की समस्या और आंतों में इन्फेक्शन बगैर ऑपरेशन के ठीक कर दिया। और सबसे बड़ा चमत्कार ये हुआ कि आपके लड़के को डेंगू हो गया था, उसकी प्लेटलेट्स तैंतालीस रह गई थी, उसको दूसरे अस्पतालों में रेफर कर दिया गया। Sant Rampal Ji Maharaj ने उसको जीवन दान दिया और अगले ही दिन एकदम उसकी दो लाख प्लेटलेट हो गई बगैर कुछ खून चढ़ाए हुए। तो ये बहुत बड़ा चमत्कार है। Sant Rampal Ji Maharaj ने आपको और आपके बच्चों को भी जीवन दान दिया। आपके ऊपर दुखों का कहर टूटा हुआ था। तो जो माताएं बहनें आपको देख रही हैं, वह भी किसी न किसी तरीके से दुखी हैं, उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगी?
मैं भगत समाज से यह प्रार्थना करना चाहती हूँ कि भाई जैसे मन मैंने सारे के धक्के खा लिए थे जी, मेरी तो यहीं पर सारा रोग कटा, रोग का निवास Sant Rampal Ji Maharaj की शरण आने से मेरा रोग निवारण होया है। कि आप भी इधर उधर भटकने से अच्छा है Sant Rampal Ji Maharaj की शरण में आओ और अपना कल्याण करवाओ। यहाँ इस पृथ्वी के सुख हैं ये तो गुरु Sant Rampal Ji Maharaj जी रूंगे में देते हैं। और असली तो भक्ति मोक्ष की है कि हमारा जन्म मरण तो पीछा छूट जाए, ये भक्ति देते हैं हमारे Sant Rampal Ji Maharaj.
बहन जी, Sant Rampal Ji Maharaj की शरण में कैसे आ सकते हैं?
टीवी पे जी इतने चैनल आते हैं जी, सत्संग आता है सात चालीस पे, तो नीचे एक पट्टी आती है जी, उसमें नंबर हैं, एसएमएस करो जी और उन नंबरों पे अपना कांटेक्ट करो और Sant Rampal Ji Maharaj से नाम दीक्षा ले सकते हैं और अपना कल्याण करा सकते हैं।
धन्यवाद बहन जी।
सत साहिब जी।